अब हम करेक्टरिस्टिक्स ऑफ टेस्ट का जो दूसरा कंपोनेंट था, यानी एक पहला कंपोनेंट तो वैलिडिटी था और हमने कहा कि अच्छे टेस्ट को रिलायबल भी होना चाहिए, तो ये दूसरा करेक्टरिस्टिक था रिलायबिलिटी। इसके कॉन्सेप्ट पे हम पहले बात कर चुके हैं, इसको थोड़ी सी तफसील से देखते हैं कि रिलायबिलिटी से क्या मुराद ली जाती है और रिलायबिलिटी के कौन-कौन से एविडेंसेस हो सकते हैं। जैसा कि हमने पहले कहा कि अगर कोई रिसर्च इंस्ट्रूमेंट बार-बार एक ही रिजल्ट प्रोड्यूस करे, अच्छा यहाँ एक ही रिजल्ट से मेरी मुराद दुरुस्त रिजल्ट नहीं है। मिसाल के तौर पे मैंने आपको एक रिसर्च टूल, एक कोई क्वेश्चनेयर दिया जिसमें एक सवाल था कि पाकिस्तान किस सन में बना, फ़र्ज़ कर लें ये सवाल ऐसे था, और आगे उसके दिया हुआ था 1847, 1947, 2047 एंड सो ऑन, इस तरह के जवाब दिए हुए थे। किसी शख्स ने जब मैंने पहली दफ़ा उसको वो टूल दिया तो उसने जवाब सिलेक्ट किया 1847, जो कि गलत जवाब है। जब दोबारा दूं तो फिर वो दोबारा 1847 ही कहे, फिर तीसरी दफ़ा दूं फिर कहे 1847। जवाब वो गलत दे रहा है लेकिन जवाब सेम दे रहा है, जवाब गलत है लेकिन वही जवाब है जो पहली दफ़ा दिया था। तो मैं इससे ये अंदाज़ा लगाऊंगा कि इसका जवाब कंसिस्टेंट है। अगर आप अपनी वो शुरू वाली एनालॉजी जो हमने बनाई थी, आप ये देखें कि एक शख्स जिसको कहा था कि वो दरमियान वाले ब्लैक स्पॉट पे टारगेट करेगा उस बोर्ड पे, उसने वहाँ नहीं किया, किसी और जगह टारगेट किया, लेकिन बार बार किया उसी जगह, यानी गलत जगह, लेकिन वो गलत जगह सेम है हर दफ़ा। तो हम कहेंगे कि ये रिलायबल है, दुरुस्त कॉन्सेप्ट आपको जो समझाना है यहाँ वो ये है कि reliability is not about correct answer, reliability is not about is about same answer every time you respond. अगर आपका टूल जो है वो किसी शख्स को से बार बार कंसिस्टेंट रिस्पॉन्स हासिल कर लेता है तो हम कहेंगे कि ये टूल रिलायबल है। उससे मुराद ये है कि इससे पहली दफ़ा जो आपको समझ आई और जो जवाब आपने दिया, आप बार बार पढ़ते हैं तो आपको वही बात समझ आती है और आप वही जवाब देते हैं। आपका जवाब सेम होने से मैं ये इन्फर करता हूँ कि मेरे टूल के अंदर गड़बड़ नहीं है, ये आपको ठीक ठीक इंफॉर्मेशन पहुंचा रहा है। हाँ, आपको जवाब कुछ आता था जो आप बार बार दिए जा रहे हैं, वो हो सकता है दुरुस्त ना भी हो। जब भी कोई tool consistently same response generate करता जाए from a certain group of individuals, तो हम कहते हैं कि ये टूल रिलायबल होता है। और एक इसका ये पहलू है। दूसरा पहलू जो रिलायबिलिटी का है वो है स्टेबिलिटी।
उसमें जो मैंने अभी आपसे अर्ज़ किया स्टेबिलिटी, वो यही है कि आप बार बार एक जवाब देते हैं और एक पहलू इसका जो है वो जिसको आप कहते हैं इंटरनली कंसिस्टेंट होना, यानी मैं ये भी इंश्योर करना चाहूँ कि मेरे टूल के अंदर जो सवालात मैंने बना रखे हैं इनमें से हर सवाल असल में मेन कंस्ट्रक्ट के किसी पहलू को मेजर करता है। मसलन जैसे मैंने आपसे कहा इंटेलिजेंस मेजर करनी हो और वो प्रॉब्लम सॉल्विंग से मेजर होती है, किसी की एबिलिटी टू कम्युनिकेशन से होती है, किसी की आर्टिस्टिक एबिलिटी से होती है, तो मेरे जो सवाल जिनको मैं ये क्लेम कर रहा हूँ कि ये सारे किसी की आर्टिस्टिक एबिलिटी को चेक करते हैं, तो वो सारे सवाल क्या वाकई आर्टिस्टिक एबिलिटी को मेजर करने वाले भी हैं या नहीं हैं। सवाल इंटरनली कंसिस्टेंट होना, इंटरनल कंसिस्टेंसी का मतलब है कि उस इंस्ट्रूमेंट के हर आइटम में जो चीज़ मेजर हो रही है वो इंटेलिजेंस का ही कोई पहलू है जो मेजर हो रहा है बार बार, वो कोई और चीज़ ना हो। तो जब भी कोई टूल के आइटम्स उसी चीज़ के मुख्तलिफ पहलुओं को नापते हों जिसको नापने के लिए वो टूल बना था, तो मैं कहूँगा कि ये ये इंटरनली कंसिस्टेंट टूल है। इसके तमाम आइटम्स जो हैं वो एक ही चीज़ के मुख्तलिफ पहलुओं को देख रहे हैं। सो ये दो तरह के बुनियादी एविडेंसेस हैं, यानी रिलायबिलिटी में कंसिस्टेंट रिस्पॉन्स तो मैंने कहा ना जब आएगा तो रिलायबल होगा। अब वो उसके आने से मैं कंसिस्टेंट रिस्पॉन्स से मैं दो तरह की बातों का फैसला करता हूँ, एक स्टेबिलिटी का और एक इंटरनल कंसिस्टेंसी का। सो रिलायबिलिटी निकालने में चंद मेजर्स स्टेबिलिटी से मुतल्लिक होते हैं। स्टेबिलिटी से मुराद है आज नापूं, कल नापूं, परसों नापूं, इससे तो जवाब वही आना चाहिए। अच्छा, थोड़ी सी एक और भी मिसाल ले लेता हूँ। एक फ़र्ज़ कर लें फुट्टा मैंने बनाया जो चीज़ों की लंबाई नापता है। अब मैंने उससे एक मेज़ की लंबाई नापने की कोशिश की। पहली दफ़ा जब मैंने नापा तो वो कहता है ये मेज़ बारह इंच चौड़ा है। दूसरी दफ़ा नापता हूँ तो वो कहता है ये तेरह इंच हो गया है। तीसरी दफ़ा उसी फुट्टे से नापता हूँ कि ये कितना है तो वो कहता है पंद्रह इंच हो गया है। आप क्या कहेंगे, फुट्टा गलत है या मेज़ गलत है? मेज़ तो अपनी लंबाई नहीं बदल सकता। फुट्टा अगर बार बार नापने पे उसकी मेजर बदलता जाता है तो उस मेजरमेंट यानी टेप में यानी मेरे फुट्टे में कुछ गलती हो सकती है, मेज़ की लंबाई इतनी तेज़ी से नहीं बदलती अपने आप को। सो टूल का करेक्टरिस्टिक है ना रिलायबिलिटी। सो अगर गलत मेजर आएगा, कंसिस्टेंट नहीं आएगा, देखिए पहली दफ़ा उसने कहा बारह है, दूसरी दफ़ा कहा तेरह है, तीसरी दफ़ा कहा चौदह है, तो हर बार डिफरेंट मेजर आ रहा है, कंसिस्टेंट मेजर नहीं आ रहा। तो इससे ये पता चलता है कि मेरे टूल में ये ख़राबी है कि वो मुझे मेजरमेंट हर दफ़ा गलत कर देता है। मेज़ में ये सलाहियत नहीं है कि वो अपने आप को बदल ले। अब इसी एनालॉजी पे देखिए, मैं लोगों की फ़र्ज़ कर लीजिए मोटिवेशन मेजर करता हूँ।
तो मोटिवेशन जो मेरे अंदर है वो तो सेम है। मेरा टूल अगर मुझे बार बार उसका वैल्यू बदल के बताता है तो इसका मतलब है मेरा टूल जो क्वेश्चन है वो ठीक नहीं है। वो क्योंकि मेरे अंदर तो वो चीज़ बदल नहीं रही, बदल अगर अगर फ़र्क नंबर आ रहा है तो उसको में कसूर फुटे का है। अगर कोई आपका टूल बार बार सेम मेजर दे किसी चीज़ का किसी इंडिविजुअल के लिए, तो हम कहेंगे कि ये स्टेबल है। और इंटरनली कंसिस्टेंट का मतलब क्या है कि उसके तमाम आइटम्स को अगर आप देखें तो वो तमाम के तमाम मोटिवेशन को मेजर करते हो, मोटिवेशन के किसी पहलू को, तो हम कहेंगे ये इंटरनली कंसिस्टेंट है। ये दो चीज़ें इंश्योर करनी है। इसके बाद जब भी आप इसको नापते हैं, जो इसके फार्मूले हैं बुनियादी तौर पे, तो रिलायबिलिटी की वैल्यू हमेशा प्लस वन और माइनस वन के दरमियान रहती है। वन से यहाँ मुराद हंड्रेड परसेंट है रिलायबिलिटी। सो ज़ीरो रिलायबिलिटी का मतलब है कि ये बिल्कुल रिलायबल टूल नहीं है, और जितनी ये वन के करीब होती जाएगी उतनी ही हम कहेंगे कि टूल ज़्यादा रिलायबल होता चला जा रहा है। सो इस तरीके से आप इसको ज़ीरो और वन के दरमियान रख के आप इसको मेजर करते हैं। अब अगर मैं इसको आपको इसके मुख्तलिफ एविडेंसेस की बात बताऊं तो देखिए इसमें आपके टेबल में आपके सामने चंद नाम लिखे हुए हैं जिनको मेथड्स लिखा हुआ है, और उसके आप भी देखा ये मेथड जो है ये टूल के कौन से करेक्टरिस्टिक को, रिलायबिलिटी के दो करेक्टरिस्टिक थे, स्टेबिलिटी और इंटरनल कंसिस्टेंसी, तो ये कौन से वाले को मेजर करता है वो आपके सामने टेबल में लिखा हुआ है, और फिर उनको थोड़ा सा आगे उसका प्रोसीजर बताया है। मैं यहाँ इसलिए इसकी तफसील में नहीं जा रहा कि मैं अगले मॉड्यूल्स में इनमें से हर एक को अलहदा अलहदा आपके लिए एक्सप्लेन करूँगा।